नियोक्ता को इंग्लिश में क्या कहते हैं या आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। नियोक्ता का मतलब होता है किसी को नियुक्त करने वाला या किसी को काम पर रखने वाला। तो नियोक्ता को इंग्लिश में आप एम्प्लॉयर कह सकते हैं, E M P L O Y E R, employer. जैसे कि अगर आप ये कहना चाहें कि नियोक्ता ने नए कर्मचारियों को नियुक्त करने के लिए साक्षात्कार आयोजित किए, तो आप कह सकते हैं the employer conducted interviews to hire new staff. The employer conducted interviews to hire new staff. या अगर आप ये कहना चाहें कि एक नियोक्ता के रूप में कर्मचारियों के साथ सम्मान और निष्पक्षता से व्यवहार करना महत्वपूर्ण है, तो आप कह सकते हैं as an employer it's important to treat employees with respect and fairness. As an employer it's important to treat employees with respect and fairness. या अगर आप ये कहना चाहें कि नियोक्ता सुरक्षित कार्य वातावरण प्रदान करने के लिए जिम्मेदार है, तो आप कह सकते हैं the employer is responsible for providing a safe working environment. The employer is responsible for providing a safe working environment.
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।